नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं thekhabardarnews. आइए एक नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर।
AI से क्यों डर रही है दुनिया? ये दुश्मन या दोस्त, मशीन और इंसान का भूत, वर्तमान और भविष्य। AI यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस वर्ल्ड टेक वर्ल्ड में इससे ज्यादा चर्चा वाला कोई टर्म नहीं है। आए दिन हम सुनते हैं कि AI की वजह से कई लोगों की नौकरी चली गई। दुनिया भर में चर्चा है कि आने वाले वक्त में AI करोड़ों लोगों को नौकरी खत्म कर देगा। गोल्डमैन सैश की रिपोर्ट के मुताबिक 2023 तक दुनिया भर में 30 करोड़ लोग AI की वजह से अपनी नौकरी खो देंगे। इसका सबसे ज्यादा प्रभाव कोडर, कंप्यूटर प्रोग्रामर, सॉफ्टवेयर इंजीनियर, डेटा एनालिस्ट, लिगल इंडस्ट्री, मार्केट एनालिस्ट रिसर्च जैसी जॉब पर पड़ेगा। हालांकि धीरे-धीरे ये तमाम दूसरे सेक्टर्स में भी अपना दखल देगा और उधर भी लोगों की नौकरियां जाने का खतरा बढ़ेगा। तो क्या AI सिर्फ नौकरी खत्म करने आया है? भारत हो या अमेरिका, यूरोप हो या दुनिया का कोई भी और हिस्सा, SiliconValley सैन फ्रांसिस्को से लेकर TechCity Bengaluru तक आज हर शहर के कॉर्पोरेटर दफ्तरों में इस बात से ज्यादा शायद ही किसी और चीज की चर्चा हो। लोग समझना चाहते हैं कि आखिर ये AI बला क्या है जो लाखों करोड़ों लोगों की नौकरियां खाने को तैयार दिख रहा है, कहां से आया है और इंसान इसका मुकाबला क्यों नहीं कर सकेगा। ऐसे कई सवाल हैं जो लोगों की मंडलियों में और सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बने हुए हैं, जिन्हें देश का आम इंसान समझना चाहता है, जिसे Technology के यूजर भी अलग-अलग तरीके से देख रहे हैं। कोई AI को अपना दोस्त मान रहा है तो कोई इसे तकनीकी दैत्य के रूप में देख रहा है। दरअसल रोबोट्स, साइबॉर्ग, सुपर ह्यूमन ये ऐसी फ्यूचर अवधारणाएं हैं जिनका इंसानों की जिंदगी में दखल तेजी से बढ़ता दिख रहा है। सीधे शब्दों में कहें तो वो रथ जिस पर सवार होकर ये साइंटिफिक आविष्कार इंसानी जिंदगी में तेजी से दखल बढ़ाते जा रहे हैं, यानी विज्ञान और तकनीक का सबसे ताजा आविष्कार जिसकी आज दुनिया में सबसे ज्यादा चर्चा है, जिसने आज एक आम इंसान को सबसे ज्यादा चौंका दिया है। नौकरी पेशा लोगों में सबसे ज्यादा खौफ है और जिसे पूरी दुनिया में इंसानों की जिंदगी में किसी आने वाले क्रांतिकारी बदलाव के आने के शुरुआती संकेत के रूप में देखा जा रहा है।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।